क्या हार में, क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ पर जो भी मिले, जीत भी सही और हार भी सही। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 21 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे 14 करेन्ट अफेयर्स के क्वेश्चंस। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो के पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy के लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे हमारे द्वारा बनाए गए करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे इसी तरह की Daily current affairs videos मिलती रहे। दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर जरूर किया करें, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और दोस्तों, यदि आप रेलवे Group D exam की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक इंपॉर्टेंट Pdf notes तैयार किया गया है जो रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस बुक का दे दिया जाएगा, तो आप उस लिंक पे क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, ठीक है। रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स है, आप देख लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला करेन्ट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार अठारह किसे दिया जाएगा? तो दोस्तों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार अठारह दिया जाएगा एस मीराबाई चानू और विराट कोहली को, ठीक है। आपको बता दें, खेल में उत्कृष्टता को पहचानने और पुरस्कृत करने के लिए प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए जाते हैं। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार चार वर्ष की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार अठारह विजेताओं की जो है तो सूची यहाँ पे घोषणा हो गई है। तो एस मीराबाई चानू और विराट कोहली। एस मीराबाई चानू जो है भारोत्तोलन की प्लेयर हैं और विराट कोहली क्रिकेट प्लेयर हैं, आप सबको पता है। और अगर बात करें यहाँ पे स्मृति मंधाना और नीरज चोपड़ा की, तो इनको क्या दिया जाएगा? अर्जुन अवार्ड, ठीक है। और इस बार अर्जुन अवार्ड दिया गया है बीस लोगों को, ठीक है, बीस लोगों को। तो ये स्मृति मंधाना क्रिकेट प्लेयर हैं और नीरज चोपड़ा एथलेटिक्स हैं, ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की, तो यहाँ से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको मैं बता देता हूँ। तो बता दें दोस्तों कि राजीव गांधी खेल रत्न जो है भारत में दिए जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है। इस पुरस्कार को भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी के नाम पर रखा गया है। और इस पुरस्कार में एक पदक, एक प्रशस्ति पत्र और साढ़े सात लाख रुपए पुरस्कृत व्यक्ति को दिए जाते हैं। और इस पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में जो है इस पुरस्कार की स्थापना हुई थी। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के प्रथम विजेता कौन थे? तो प्रथम विजेता थे विश्वनाथन आनंद, ठीक है। और इससे पहले किसको मिला था, पिछला पुरस्कार किसको मिला था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार? तो ये मिला था देवेंद्र झाझरिया और सरदार सिंह को। देवेंद्र झाझरिया और सरदार सिंह को इससे पहले का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था। तो ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार अठारह किसे दिया जाएगा? ये दिया जाएगा एस मीराबाई चानू और विराट कोहली को, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगामी गवर्नमेंट एग्जाम जो भी होने वाले हैं, ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखे जाएंगे कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम में, तो उसको बिल्कुल आपको रट लेना है, याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के पहले टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन किसने किया है? दोस्तों इसरो के पहले टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन किया है विप्लव कुमार देव। ठीक, किसने? विप्लव कुमार देव ने। आपको बता दें त्रिपुरा के जो सीएम विप्लव कुमार देव ने रिमोट के माध्यम से राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान अगरतला में इसरो के पहले अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी उष्मायन केंद्र का उद्घाटन किया है और यह केंद्र India electronics and semiconductor association द्वारा आयोजित स्पेस ट्रोनिक्स के पहले संस्करण में लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है इसरो की, तो आपको इसरो से रिलेटेड जो है तो सारे फैक्ट बता देते जो एग्जाम में पूछा जाता है। हालांकि मैं कई बार रिपीट कर चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से बता देता ताकि आपका रिवीजन हो जाए। इसरो का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये आपको याद रखना है। इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। ठीक है, 15 अगस्त 1969 में जो इसरो की स्थापना हुई थी। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दोस्तों इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में। और वर्तमान में इसरो के जो चेयरमैन है दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वर्तमान में इसरो के चेयरमैन डॉक्टर के सिवान। ठीक है, डॉक्टर के सिवान जो तो वर्तमान में इसरो के चेयरमैन हैं। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए, तो इसरो के पहले टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन किसने किया है? त्रिपुरा के सीएम विप्लव कुमार देव। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्किल में, स्किल के क्षेत्र में जारी रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? दोस्तों इसमें भारत को मिला है थर्ड नंबर। ठीक है, तीसरा स्थान मिला है। आपको बता दें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्किल्स के टॉप तीन देशों में भारत का नाम शुमार हो गया है। और आपको बता दें कि इस क्षेत्र में अमेरिका और चीन के बाद भारत का नंबर आता है। अब यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में टॉप कौन है, तो टॉप है अमेरिका फर्स्ट नंबर पर, सेकंड नंबर पर है चीन, उसके बाद थर्ड नंबर पर आ जाता है अपना देश भारत। ठीक है, थर्ड नंबर पर है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता स्किल के क्षेत्र में रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें मिला है थर्ड। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानसभा ने गाय को राष्ट्रमाता का दर्जा देने का प्रस्ताव पारित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है उत्तराखंड। ठीक है, आपको बता दें कि उत्तराखंड विधानसभा में गाय को राष्ट्रमाता का दर्जा देने का प्रस्ताव पारित किया गया, जिसे अब केंद्र सरकार के पास विचार के लिए भेजा जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों बात हो रही उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट पता होने चाहिए जो गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको बता दें भागीरथी बांध कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उत्तराखंड में, किस नदी पर? टिहरी बांध। ठीक है, भागीरथी बांध और टिहरी बांध ये जो तो कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। और उत्तराखंड से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित उत्तराखंड में। नाम क्या है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था और उत्तराखंड में स्थित है। इसका पुराना नाम क्या था? इसका पुराना नाम था हेली नेशनल पार्क। ठीक है, जिसकी स्थापना हुई थी 1935 में।
उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड के जो वर्तमान गवर्नर हैं वो है बेबी रानी मौर्य, ठीक है, उत्तराखंड के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। इनकी भी हाल ही में नियुक्ति हुई है राज्यपाल की, तो ये आपको याद रखना है। सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान यानी वैली ऑफ फ्लावर से गढ़वाल क्षेत्र में उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। और गंगा नदी का उद्गम स्थल उत्तरांचल उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट होता है, ठीक, गंगोत्री हिमनद से। और यहाँ पे आपको एक और क्वेश्चन बता देते हैं, संस्कृत को राजकीय भाषा का दर्जा देने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो भी है उत्तराखंड, ठीक है। संस्कृत को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा देने वाला जो तो पहला देश, पहला राज्य कौन सा है? वो है उत्तराखंड, ठीक है। सॉरी दोस्तों, राष्ट्रीय राजकीय भाषा, यहाँ पे राज्य है तो राजकीय भाषा आ जाएगा, गलती से प्रोनाउंस हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आते हैं। निम्नलिखित में से किस किसे हाल ही में परमाणु ऊर्जा आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी के एन व्यास को, ठीक है। परमाणु ऊर्जा आयोग का नया अध्यक्ष किसका बनाया गया? के एन व्यास को। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस संगठन द्वारा जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत के तीसरी कक्षा में पढ़ने वाले केवल एक चौथाई बच्चे ही सामान्य वाक्यों वाली छोटी कहानी पढ़ने और समझने में सक्षम है? इसका करेक्ट आंसर है option D Melinda Gates Foundation, ठीक है। मिलिंदा गेट्स फाउंडेशन द्वारा जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की तीसरी कक्षा में पढ़ने वाले केवल एक चौथाई बच्चे ही सामान्य वाक्यों वाली छोटी कहानी पढ़ने और समझने में सक्षम हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, एक गैर रूमानी समय में नामक काव्य संकलन के रचयिता कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो एक गैर रूमानी समय में नामक काव्य संकलन के रचयिता थे विष्णु खरे, ठीक है, विष्णु खरे। आपको बता दें कि एक गैर रूमानी समय में उनका पहला काव्य संकलन था, जिसकी अधिकांश कविताएं पहचान सीरीज की पहली पुस्तिका विष्णु खरे की कविताएं के रूप में प्रकाशित की गई हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ और फैक्ट बता देते हैं विष्णु खरे के बारे में जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो प्रसिद्ध हिंदी कवि, अनुभवी पत्रकार और फिल्म आलोचक विष्णु खरे का 19 सितंबर 2018 को निधन हो गया। और खरे फिनलैंड के राष्ट्रीय महाकाव्य कलेवाला के हिंदी अनुवाद के लिए Order of the White Rose of Finland सहित कई पुरस्कारों और सम्मानों के प्राप्तकर्ता हैं। और उन्हें कई हिंदी साहित्यिक पुरस्कार मिले हैं, जैसे रघुवीर सहाय सम्मान, मैथिली शरण गुप्त सम्मान और शिखर सम्मान, ठीक है। तो एक गैर रूमानी समय में नामक काव्य संग्रह के रचयिता कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? इनका आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी विष्णु खरे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत ने भारत में हाल ही में National Registry of Sexual Offenders जारी किया गया। भारत के पूर्व कितने देश National Registry of Sexual Offenders जारी कर चुके हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ, ठीक है, आठ। आपको बता दें कि भारत में हाल ही में National Registry of Sexual Offenders जारी किया गया। भारत से पूर्व आठ देश National Registry of Sexual Offenders जारी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, पीएम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत फसल बीमा कंपनियों को अब किसानों को देरी से भुगतान हेतु निम्न में से कितने प्रतिशत ब्याज दर का भुगतान करना होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी बारह परसेंट, ठीक है, ट्वेल्व परसेंट। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत निर्धारित अंतिम अंतिम तिथि के दो माह बाद दावों का निपटाना करने पर देरी होने के कारण कंपनियां किसानों को बारह प्रतिशत ब्याज का भुगतान करेंगी। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत और किस देश ने कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है मोरक्को। आपको बता दें कि भारत और मोरक्को ने संशोधित हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और इस आधुनिक समझौते से दोनों देशों के बीच हवाई कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि मोरक्को की जो राजधानी वो है रबात और मुद्रा है मोरक्कन मोरक्कन दिरहम, ठीक है, मोरक्कन दिरहम यहाँ की करेंसी है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा 20 सितंबर 2018 को किस शहर में इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर की आधारशिला रखा गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नई दिल्ली। आपको बता दें कि पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा 20 सितंबर 2018 को नई दिल्ली इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर का आधारशिला रखा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ दोस्तों, सरकार ने पीपीएफ, एनएससी, सुकन्या समृद्धि योजना जैसी छोटी अवधि वाली जमा योजनाओं की ब्याज दरों में तीसरी तिमाही यानी अक्टूबर दिसंबर के लिए कितने परसेंट तक की वृद्धि की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 0.4 परसेंट। ठीक है, आपको बता दें सरकार ने पीपीएफ, एनएससी और सुकन्या समृद्धि योजना जैसे छोटी अवधि वाली जमा योजनाओं की ब्याज दरों में तीसरी तिमाही यानी अक्टूबर दिसंबर के लिए 0.4 परसेंट तक की वृद्धि की है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस देश की कंपनी सोलर इम्पैक्ट याट ने सौर ऊर्जा संचालित याट का कॉन्सेप्ट पेश किया है जो बिना रुके दुनिया भर की यात्रा करने में सक्षम है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है स्विट्जरलैंड। आपको बता दें स्विट्जरलैंड की कंपनी सोलर इम्पैक्ट यार्ड ने सौर ऊर्जा से संचालित यार्ड का कॉन्सेप्ट पेश किया है जो बिना रुके दुनिया भर की यात्रा करने में सक्षम है और 800 किलोवाट बैटरी क्षमता वाले यार्ड की अधिकतम रफ्तार 40 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन है स्विट्जरलैंड। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने Allahabad bank, central bank of India, Dena bank समेत सार्वजनिक क्षेत्र कितने बैंक में मैनेजमेंट मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है दस। आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने Allahabad bank, central bank of India, Indian bank और देना बैंक समेत सार्वजनिक क्षेत्र के दस बैंकों में मैनेजिंग डायरेक्टर व सीईओ की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों कल की क्वेश्चन का आंसर। तो मानव विकास सूचकांक दो अठारह में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एक सौ तीसवां स्थान, वन थर्टी। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का सवाल, आज का क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है दोस्तों। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।